हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब। तो चलिए आज बनाते हैं tendli ki sukhi sabzi. इसे हम लोग कुदरुन भी कहते हैं। आप लोग इसे क्या कहते हो कमेंट करके ज़रूर बताना। ये सब्ज़ी बहुत ही सिंपल, इजी और बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार बनने वाली है और बहुत ही कम टाइम में बनने वाली ये रेसिपी है। तो वीडियो को फुल वॉच करना। अगर चैनल पर नए हो तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर देना। तो tendli ki sukhi sabzi बनाने के लिए चलिए एक बार वीडियो को देख लेते हैं। तो यहाँ मैंने 500 ग्राम tendli लिया है। tendli को हमें सबसे पहले वॉश कर लेना है। उसके बाद हमें इस तरीके से पतले पतले स्लाइस में कट कर लेना है। तो मैं सबसे पहले वॉश करके इसे कट करती हूँ क्योंकि इसमें बहुत ही मिट्टी रहते हैं। अच्छे तरीके से हमें इसे वॉश कर लेना है और इस तरीके से हमें इसे पतले पतले कट कर लेना है, जिस तरीके से मैंने यहाँ किया है। तो सारे को मैंने कट कर लिया है। अब मैं इसे साइड में रखती हूँ। उसके बाद मैं आपको दिखा देती हूँ tendli ki sukhi sabzi बनाने के लिए हमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए। तो मैंने यहाँ 2 मीडियम साइज़ के प्याज लिया है। प्याज को मैंने एकदम बारीक चॉप कर लिया था। 2 मीडियम साइज़ के आलू लिया है। आलू को भी मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से छील लिया था। वॉश करके मैंने इसे इस तरीके से पतले पतले स्लाइस में कट कर लिया है। ये देखिए, एकदम पतले पतले हमें कट कर लेना है। उसके बाद मैंने यहाँ 4 से 5 गोटी हरी मिर्च लिया है। इन सबको मैं साइड में रखती हूँ। यहाँ मैं एक कढ़ाई लूँगी। कढ़ाई में मैं 4 टेबलस्पून ऑयल ऐड कर दूँगी। ऑयल को हमें गर्म कर लेना है। ऑयल जब हमारे बहुत ही अच्छे तरीके से गर्म हो जाएंगे तो यहाँ हमारा ऑयल बहुत ही अच्छे तरीके से हॉट हो चुका है। तो अब मैं इसमें आलू ऐड कर दूँगी। आलू को हमें थोड़ा फ्राई कर लेना है। डीप फ्राई नहीं करूँगी मैं, यहाँ आलू को थोड़ा लाइट फ्राई कर लूँगी। गैस के फ्लेम हाई करके आलू को ऐड करके हमें इसे थोड़े से चम्मच की मदद से इसे चला चला कर 1 से 2 मिनट तक हमें इसे फ्राई कर लेना है। ये देखिए, मैं यहाँ फ्राई कर रही हूँ। तो ज़्यादा हमें फ्राई नहीं करना है, हल्का फ्राई करना है। उसके बाद हमें इसे निकाल लेना है। तो यहाँ मैंने इसे फ्राई कर लिया है। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। तो यहाँ मैं सेम ऑयल में प्याज को भी ऐड करूँगी क्योंकि मैं यहाँ ज़्यादा ऑयल नहीं यूज़ करूँगी। इतना ही ऑयल में हमें सूखी सब्ज़ी को रेडी करना है। ये देखिए, आलू को मैंने फ्राई कर लिया है। अब मैं सारे आलू को निकाल लेती हूँ। एक बर्तन में आलू को हमें निकाल लेना है। उसके बाद मैं उसी ऑयल में प्याज को ऐड कर दूँगी। सारे प्याज को हमें डाल देना है। प्याज को डालने के बाद हमें प्याज को थोड़ा लाइट ब्राउन कर लेना है। गैस के फ्लेम को मैं हाई रखूँगी। हाई फ्लेम पे हमें प्याज को ब्राउन करके भून लेना है। ये देखिए, तो अब मैं इस प्रोसेस में इसमें ग्रीन चिली ऐड कर दूँगी। तो हरी मिर्ची को मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया था। ये देखिए इस तरीके से। अब हमें इसको इसमें ऐड कर देना है। मिर्ची को ऐड करने के बाद हमें इसे भी अच्छे तरीके से प्याज के साथ ही इसे फ्राई कर लेना है। ज़्यादा डीप ब्राउन नहीं करूँगी। ये देखिए, लाइट ब्राउन हमें इसे फ्राई करना है। बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने यहाँ इसे लाइट ब्राउन फ्राई कर लिया है। ये आप देख सकते हो। तो बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने यहाँ प्याज को फ्राई कर लिया है। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी कुदड़ुन। कुदड़ुन को मैंने कट करके पहले ही रख लिया था, तो सारे कुदड़ुन को मैं इसमें ऐड कर दूँगी। कुदड़ुन को ऐड करने के बाद हमें इसे थोड़े चला देना है। गैस के फ्लेम को मैं हाई रखूँगी। हाई फ्लेम पे हमें इसे थोड़े से फ्राई कर लेना है। तो प्याज के साथ ही मैं कुदरुन को थोड़ा इसके साथ फ्राई कर लूँगी। हल्के कुदरुन थोड़ा नरम हो जाएंगे, उसके बाद हमें इसमें आलू को ऐड करना है। तो 1 से 2 मिनट तक मैं इसे थोड़े फ्राई कर लूँगी। ये देखिए अच्छे तरीके से मैं इसे फ्राई कर रही हूँ। थोड़ी देर इसे हमें फ्राई कर लेना है, उसके बाद हमें इसमें आलू को ऐड करना है। तो यहाँ हमारे कुदरुन जो है बहुत ही अच्छे तरीके से हल्के नरम और गल गए हैं और हल्के फ्राई हो चुके हैं। तो अब मैं इस प्रोसेस में आलू को ऐड कर दूँगी। ये देखिए, तो अब मैं यहाँ सारे आलू को ऐड कर देती हूँ। आलू को मैंने पहले ही थोड़े से फ्राई कर लिया था, तो आलू को हमें इसमें ऐड कर देना है। आलू ऐड करने के बाद इसे भी मैं अच्छे तरीके से चला दूँगी। अल्टी पल्टी करके हमें इसे चला देना है। तो यहाँ मैंने गैस के फ्लेम को हाई रखा है। हाई फ्लेम पे मैं आलू और कुदरुन को दोनों को थोड़ा फ्राई कर लूँगी। थोड़ा सा चलाकर हमें इसे यूँ ही छोड़ देना है। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करना। 1/4 चम्मच मैं इसमें काली मिर्च पाउडर ऐड करूँगी। आधा चम्मच हमें इसमें हल्दी पाउडर ऐड करना है। उसके बाद मैं इसमें आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड करूँगी। इन सबको ऐड करने के बाद हमें इसे अच्छे तरीके से चला देना है। अच्छे तरीके से चलाने के बाद मैं फिर से इसे छोड़ दूंगी। अब मैं गैस के फ्लेम को मीडियम कर दूंगी। मीडियम फ्लेम पे मैं कुदरुन को रेडी करूंगी। बहुत ही इजी, सिंपल और बहुत ही कम टाइम में बनने वाली रेसिपी है। तो अब मैं इसका ढक्कन को लगा दूंगी। ढक्कन को लगाने के बाद हमें इसे 15 मिनट तक मीडियम फ्लेम पे छोड़ देना है कुक होने के लिए। 15 मिनट के बाद मैं इसे खोल कर चेक करूँगी। ये देखिए, यहाँ हमारा आलू और कुदरुन दोनों ही बहुत ही अच्छे तरीके से गल चुके हैं। एक बार आप लोग इसे चेक कर लेना। बहुत ही अच्छे तरीके से जब गल जाएंगे तो उसके बाद गैस के फ्लेम को हाई करके हमें इसे 1 मिनट तक अच्छे तरीके से भून लेना है। तो मैं इसे चला चला कर अच्छे तरीके से थोड़ी भून लूँगी। थोड़े से हमें इसे लाल कर लेना है। तो यहाँ हमारा एकदम अच्छे तरीके से कुदरुन और आलू की सूखी सब्ज़ी रेडी हो चुकी है। अच्छे तरीके से मैंने इसे भून भी लिया है और बहुत ही अच्छे तरीके से ये आलू और कुदरुन दोनों गल चुके हैं। तो अच्छे तरीके से भूनने के बाद मैं अब गैस के फ्लेम को ऑफ कर दूंगी और गर्मा गर्म इसे सर्व करूंगी। बहुत ही सिंपल, आसान और इजी तरीके से मैं बताई हूँ और बहुत ही कम टाइम में बनने वाली रेसिपी है। और इसे एक बार आप लोग अपने घरों में ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में। तो आइए चलिए इसे सर्व करते हैं। तो ये हमारा गर्मा गर्म tendli आलू की सूखी सब्ज़ी रेडी हो चुकी है, या फिर आप इसे कुदरुन आलू की सूखी सब्ज़ी कहें। बहुत ही सिंपल है इसे बनाना और सच में गाइस ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में। आप लोग इसे रोटी पराठे के साथ खाओ, बच्चे लोग को टिफ़िन बॉक्स में भी इसे दे सकते हो। बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार सब्ज़ी की रेसिपी मैं आज आप लोग के लिए लेकर आई हूँ। I hope मेरी ये रेसिपी की वीडियो आप लोग को अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो एक लाइक ज़रूर कर देना। चैनल पे नहीं होगा तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। जितना हो सके मेरी इस रेसिपी की वीडियो अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर कर देना। तो ऐसी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ की वीडियो मैं डेली लेकर आती रहती हूँ। जो लोग मेरे पिछले वीडियो वॉच नहीं कर रहे प्लीज़ जल्दी जाओ सारे वीडियो वॉच करो। तब तक के लिए बाय।